आज की इस कक्षा में हम परिमेय संख्याओं के गुणन के गुण के बारे में जानेंगे। पहला गुण है संवृत गुण, जिसे अंग्रेजी में क्लोजर प्रॉपर्टी भी कहते हैं। तो आइए देखते हैं ये क्या है संवृत गुण। हम एक परिमेय संख्या लेते हैं दो बटा तीन और गुना करते हैं दूसरी परिमेय संख्या से पांच बटा सात। तो ये कितना होगा, गुना हम लोग जानते हैं दो पचे दस बटा इक्कीस। एक और उदाहरण लेते हैं, माइनस चार बटा पाँच गुना तीन बटा सात। तो यहाँ आ जाएगा हमारा माइनस बारह बटा पैंतीस और इसे मानक रूप में लिखेंगे आ, इतना ही रहेगा। चलिए, मानक रूप में इतना ही रहेगा। इन दोनों उदाहरणों में हम देखते हैं कि यह दो बटा तीन परिमेय संख्या है, ये पांच बटा सात भी परिमेय संख्या है और इन दोनों का जब हम गुना करते हैं तो ये दस बटा इक्कीस जो आ रहा है यह भी परिमेय संख्या है। अब ये दूसरे उदाहरण में देख रहे हैं माइनस चार बटे पांच और तीन बटे सात, ये परिमेय संख्याएं हैं और इनको गुना करने से जो हमारा आ रहा है माइनस बारह बटे पैंतीस, यह भी परिमेय संख्या है। इसे हम संवृत गुण कहते हैं। अतः हम लिख सकते हैं परिमेय संख्याओं के गुणन में परिमेय संख्याओं के गुणन में संवृत नियम लागू होता है।
अर्थात अगर दो परिमेय संख्याओं को हम गुना करेंगे तो जो रिजल्ट आएगा वह भी परिमेय संख्या ही आएगा। परिमेय संख्याओं के गुणन का दूसरा गुण है क्रम विनिमय गुण। इसे हम उदाहरणों की सहायता से समझते हैं। दो बटा तीन गुना माइनस चार बटा पांच, तो ये हमारा हो जाएगा माइनस आठ बटा पंद्रह। अब हम क्या कर रहे हैं कि इन दो परिमेय संख्याओं का क्रम बदल दे रहे हैं, अर्थात पहले माइनस चार बटे पांच लिखते हैं और उसके बाद दो बटा तीन और पुनः गुना करते हैं। तो ये चार दुना आठ माइनस आठ बटा पंद्रह। तो हम क्या देख रहे हैं कि गुना के क्रम में हम इन क्रम को बदल देते हैं। अगर हम परिमेय संख्याओं के क्रम को बदल दे रहे हैं तो भी रिजल्ट में कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। अगर हम इसे जनरलाइज्ड फॉर्म में लिखें तो हम इस तरह से लिख सकते हैं, ए बटा बी गुना सी बटा डी बराबर सी बटा डी इंटू ए बटा बी। अतः परिमेय संख्याओं के परिमेय संख्याओं के लिए गुणन क्रम विनिमय है। आ, इसे थोड़ा सा फिर से लिख देते हैं, क्रम विनिमय, यहाँ ऊपर में लिख दे रहे हैं। कुछ और परिमेय संख्याओं को लेकर आप इसे स्वयं भी वेरीफाई कर सकते हैं। परिमेय संख्याओं के गुणन के तीसरा गुण है साहचर्य गुण। इसे इंग्लिश में कहते हैं एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। इसे भी हम एक उदाहरण की सहायता से समझने की कोशिश करते हैं।
एक परिमेय संख्या ले रहे हैं माइनस तीन बटे पाँच गुना ब्रैकेट दो बटा तीन गुना माइनस पाँच बटा सात। ये तीन परिमेय संख्याओं को हमने लिया है और इनका गुना कर रहे हैं, लेकिन बाद वाली जो दो संख्याएँ हैं इनको हमने ब्रैकेट में रखा है, यानी इनको अलग से एसोसिएट किया है, ग्रुप में रखा है। तो हम लोग जानते हैं बोडमास रूल के अंतर्गत कि ब्रैकेट के जो प्रक्रिया होती है, ब्रैकेट के अंदर की जो प्रक्रिया होती है उसे पहले करते हैं। तो इसे तो पहले हम ऐसे ही उतार देते हैं, माइनस तीन बटे पाँच गुना, अब ब्रैकेट के अंदर की क्रिया करेंगे तो तीन और तीन और सात ये गुना होगा तो सात तिहाई इक्कीस, और ये जो ऊपर में गुना होगा तो माइनस दस। अब हम इसे गुना करेंगे तो ये तीन दहा तीस, और चूंकि ये भी माइनस ये भी माइनस तो यहाँ पर प्लस हो जाएगा, और पाँच गुने इक्कीस ये पाँच और वन जीरो यानी एक सौ पाँच, तो तीस बटे एक सौ पाँच आया। अब इसे मानक रूप में करेंगे तो ये आ जाएगा दो बटा सात। अब फिर इन्हीं तीन परिमेय संख्याओं को हम ले रहे हैं, लेकिन इसका ग्रुपिंग अलग तरह से करेंगे। माइनस तीन बटा पांच गुना दो बटा तीन, इस बार इन दोनों को हम ग्रुप में रखते हैं, एसोसिएट करते हैं, और ये बाद वाला है माइनस पांच बटा सात। अब इसे भी हम हल करते हैं तो ब्रैकेट की क्रिया जो पहले है इसे हम करेंगे तो माइनस तीन गुना दो, ये जो ऊपर ऊपर है अंश अंश गुना करेंगे तो ये आ जाएगा माइनस छः, और नीचे वाले का गुना करेंगे अर्थात हर का हर से गुना करेंगे तो पांच तिहाई पंद्रह हो जाएगा। अब ये गुना कर रहे हैं, यहां है माइनस पांच बटा सात से, तो हम यहां देख रहे हैं छह पचे तीस, और ये माइनस माइनस प्लस हो गया, पुनः यहां पर आ गया एक सौ पांच, और इसे अगर हम मानक रूप में लिखेंगे तो ये पंद्रह से ये कैंसिल होगा, ये भी पंद्रह से होगा, तो ये हो जाएगा दो बटा सात। यहां क्या हम देख रहे हैं कि जब अलग-अलग तरह से एसोसिएट कर रहे हैं इन तीन परिमेय संख्याओं के गुणन को, तो हमारा रिजल्ट वही आ रहा है, दोनों, दोनों ही बार, कोई इसमें परिवर्तन नहीं हो रहा है। इसे जनरलाइज्ड फॉर्म में हम इस तरह से लिख सकते हैं, ए बटा बी गुना ब्रैकेट बी बटा सी गुना थोड़ा सा यहाँ पर गलती है, फिर से लिख रहे हैं, सी बटा डी गुना ई बटा एफ ब्रैकेट बंद बराबर ए बटा बी गुना सी बटा डी, यहाँ इस बार को इसको हम ब्रैकेट में रख रहे हैं पहले दो को, गुना ई बटा एफ। तो इसे हम कह सकते हैं अतः परिमेय संख्याओं का गुणन साहचर्य है। आप खुद से भी कुछ और परिमेय संख्याओं को लेकर इसे सत्यापित करें अथवा वेरीफाई करें। धन्यवाद।